इस question में क्या आपको question मा की value find करनी है तो चलिए इसका logic देख लेते हैं इसका logic क्या है देखिए सबसे पहले 1 कैसे आएगा इसमें क्या हो रहा है अगर 0 को करते है square ठीक है न और plus करते है 1 तो कितना आने वाला है आपका 1 ही आने वाला है इसी तरीके से क्या है अगर 1 का करते है square ठीक है और minus करते है 1 तो कितना आने वाला है 0 आने वाला है फिर क्या है तू को करते है क्या square ठीक है और करना क्या प्लस करना है 1 तो कितना आपका 5 आता है इसी तरीके से क्या है 3 का करना है square ठीक है और माइनस करना है one तो nine minus one टो eight आता है अब क्या होगा? इसके बात क्या होगा? four का होगा square प्लस one होगा तो sixteen plus one तो कितना होगा? 17 होगा तो जो question mark उसकी place पे क्या आना वाला है? उसकी place पे आना वाला गा? 17 हाना वाला है तो यह क्या होगा? सकांजर होगा, 17 क्या होगा सकांजर होगा